लास्ट टूल्स को हम लोग देखते हैं जो टूल्स है रिकॉम्डेट डिने टेकनलोजी के लास्ट टूल है जिसे हम लोग कॉम्पिटेंट होस्ट कहते हैं या ट्रांसफरमिशन भी रिकॉम्डेट डिने अगर आप इंसी आटम देखेंगे तो इसको अच्छे से एक्स्प् पहली बार समझें ट्रांसफार्मीशन माने क्या हुआ मैंने भी आपको पहले ट्रांसफार्मीशन माने फिर से आपको चाहते हुआ कि बार में बता दू कि ट्रांसफार्मीशन माने होता है ट्रांसफार्मीशन माने आप पहले समझें चाहे recombinant DNA लिखे into host cell अगर आप host cell के अंदर foreign DNA को transfer करते हैं तो इस प्रक्रिया को हम लोग transformation कहते हैं transformation of foreign DNA into host cell या आप figure बना भी लें अगर आपको कोई doubt लग रहा है तो आप इसे figure बना लें ये क्या है हमारा plasmid है किसी भी bacteria का ये plasmid है और आपने इस पे लेाके foreign DNA को इसे जोड़ दिया है तो जब आपने foreign DNA को जोड़ दिया है तो इसे हम लोग recombinant कहते हैं तो क्योंकि इसमें नया combination आ गया है या इसे हम लोग recombinant DNA कहते हैं फिर आप इसको जब cell के अंदर भेजते हैं किसी host cell के अंदर भेजते हैं host cell के अंदर अगर आप इसे भेज दें तो इस प्रक्रिया को Arkansas कहते हैं तो जब अगर ये host cell के अंदर चलाता है तो जिस host cell के अंदर आता है उस host cell को ओं लोग интересно प्रकरिया को टांसफार्मेशन कहते हैं अब आपको ये सीखना है, ये जो DNA है DNA इस हैड्रोफिलिक मालेक्यूल NCRT यही से सुरू करती है DNA इस हैड्रोफिलिक मालेक्यूल ये जो हमारा DNA है, ये हैड्रोफिलिक मालेक्यूल है मतलब water-lowing molecule है So cannot cross So cannot cross क्या वेटा Plasma membrane ये plasma membrane को cross करके Plasma membrane को cross करके शिल के अंदर नहीं जा सकता है जितना हमने इसली बात बताई कि फट से अंदर चला कि इतने असानी से यह नहीं जाता है जो आप सोच रहे हैं So cannot cross plasma membrane अब इसको transformation के लिए दो तरीके हैं एक तो है through vector एक तो चांस है कि हम लोग वेक्टर के द्वारा इसे अंदर भेजें एक तो ये चांस है through vector और दूसरा चांस है vectorless और बिना किसे vector का इस्तेमाल के हम लोग इसको शिल के अंदर भेज दें चैलेंज हमारी सामनी क्या है पहले आप समझ लिए हमारे सामनी चैलेंज है कि इस रिकांडर इंडियने को इस वोग शिल के अंदर भेज रहा है अब आईए देखा जाए इसे techniques कितनी है तो अगर पहला technique अगर आप देखे तो इस technique का नाम है chemical method ये देखे chemical method पहली technique है तो chemical method में क्या होता है आप ये देखे chemical method ये है अब हम करते क्या है ये पर फिर देख लिए इस पे जो है इस पे divalent iron का इस्तमाल होता है divalent iron का इस्तमाल होता है ये देखे divalent iron है उसका नाम calcium iron है हम करते क्या है ये देखे हम ऐसे shell लेते हैं ये देखे इस शिल के अंदर ये हमारा इस्चिराची कॉलाई वैक्टीरिया है कौन वैक्टीरिया है इस्चिराची कॉलाई वैक्टीरिया है इस वैक्टीरिया की अगर हम देखें ये इस्चिराची कॉलाई वैक्टीरिया है इस पाहर की मेंब्रेन का नाम बेक्टिरिया ये तो ये स्लवाल पाहर पढ़ी है और स्लवाल के अंदर बेटा मेरे gray स्लवाल के अंदर गांदर फॉल स्लवाल इसके अंदर प्लाजमट प्लासम स्मेब्चरियम् हमने कल्सियमाइन का मीडियम दिया कल्सियमाइन अब ये कल्सियमाइन क्या करता है कल्सियमाइन जो होता है अगर आप इसको देखें क्रियेट्स पूर creates pour in silval अब आप समझे हैं अगर इस बात को सीख पाएं NCRT ने लिखा हुआ है कि ये silval में pour कर देता है छेद कर देता है silval में जब silval ने ये pour कर देता है तो ये देखिए जो ये plasmid है ये silval को cross कर जाता है मतलब अब आप लिए सकते हैं so plasmid can cross so plasmid can cross silval अब ये जो plasmid है ये silval को cross कर जाता है लेकिन क्या वो sil के अंदर चला गया कोई और कोई बाउंटी है जो उसको रोक रही है बोलो भई उसको रोक कर रही है दूसरी बाउंटी है silval के अंदर वारी बाउंटी कौन से है plasma membrane है तो ये chemical method में क्योंनों silval को cross करता है किस की बात हो रही है plasmid की बात हो रही है किस plasmid की ये हम इस ते राज चे कुलाई बैक्टीरिया में देख रहे हैं कि हम plasmid को कैसे इंटर करते हैं तो अब देखिए दूसरी जो method इसे में include है उस method का नाम है heat shock method heat shock method heat shock method है heat shock method है ये इसी में include method है पतलब इसी chemical method में दूसरी method है जो heat shock method है हमने क्या किया ये देखिए ये हमारा ऐसे समझ ले आप ये शिल है इसके अंदर ये हमारा इस चे राच्चे कुलाई है ये इसकी silval है और फिर plasma membrane है दोनों अब हमने इसे क्या किया 0 degree Celsius पर रख दिया और हमें जहां रखना है कि इसके बाहर ये हमारा recombinant बढ़ा हुआ है जिसे हमें इस cell के अंदर भेजना है फिर देखिए 0 degree Celsius के बाद हमने क्या किया इसे फिर से आगे 42 degree Celsius पर रखा ये देखिए ये हमारा इसे राई चकुलाई की cell है अब हमने इसे 42 degree Celsius पर रखा जब 42 degree Celsius पर रखा अभी भी हमारा जो recombinant है वो cell के बाहर पड़ा हुआ है अभी कुछ cell के अंदर नहीं आया है ये देखिए लेकिन जब तीसरी में ठटाब लगाते है इसे फिर से अब 0 degree Celsius पर ले जाते है ये देखिए इसे इसे राई चकुलाई को 0 degree Celsius पर ले जाते है तो अब आप देखिए क्या हो रहा है ये हमारा इसे राई चकुलाई है ये इसकी plasum brain और सिलवाल है और ये देख बिटा इसके अंदर हमारा चला कोन आया कौन चला आया इसमें देखिए plasum brain ये देखिए इस मिथड को कौन से मिथड के है heat shock method तो इसमें क्या होता है कि पहले 0 degree Celsius पर फिर 0 degree Celsius पर फिर 0 degree Celsius पर इसे राई चकुलाई की सिल को रखते है इस तरह से आप देखिए प्लाजमीड अपने आप जो प्लाजमीड सिल अपने आप छुपडाई का अपने आप सिल के ँंदर चला हुता है दूसरा method दूसरा method होւसे मायक्रों इंजAJक्श्न मिथड कहते है इस method का नाम है micro injection method this method अगर आपको इसके बारे म लिखना हुट अए एक लाई लिखिए जो इसी आड़ी ने पूछा यास तक ये देखिए suitable for animal cells suitable for कौशे cell? animal cell ये animal cell के लिए suitable method है और अगर आपको animal cell के अंगर अपना recombinant DNA भेजना है तो आप इसका इसका इस्तमाल कर सकते हैं सिंपल सी बात है ये देखिए ये sin है क्या है ये? cell है कौशे cell है? आप लिखे लिए सरीए animal cell है पूरी बात लिखे लिए आप बिल्कुल चीनता ना करें ये इस cell का nucleus है और nucleus के अंदर ये इसका nucleus है सीधे आप लिखे हम क्या करते हैं? एक injection लेते हैं ऐसे देखिए एक बड़ा सा injection होता है इस तरह से जैसे आपको injection लगता है याद के लिए बच्पन में डॉक्टर जब आपको injection लगाता था सीधे इस injection को यहाँ पर देखे इस injection के अंदर इस injection के अंदर हमारा लिख पढ़ा हुआ है कौन सा DNA पढ़ा हुआ है इसके अंदर रिकॉम्नेंट DNA पढ़ा हुआ है और इसको सीधे इसके नुकलियस पे भेज दिया जाता है अलब आप समझें रिकॉम्नेंट DNA कहाँ चला जाता है सीधे नुकलियस में तो अगर आप देखे तैसे लिखते इस मेठट में रिकॉम्नेंट DNA इस ट्रांसफर इंटू इस ट्रांसफर इंटू नुकलियस इस में रिकॉम्नेंट DNA जो होता है सीधे नुकलियस में भेजा जाता है यह देखे एक बात मैं आपको याद करा दूँ जब आप हमरेपरसल पढ़ते हैं वहाँ परते हाँ इंटर साइटो प्लाजमी की स्पर्म इंजेक्शन वहाँ पर ओबं के साइटो प्लाजमी की स्पर्म की इंजेक्शन ला जाता है मनलब ओबं के साइटो प्लाजमी स्पर्म की जा जाता है साइटो प्लाजमी स्पर्म की जाता है और यहाँ पर इसके nucleus में सीधे recombinant DNA को transfer के दा रहा है यह कौन सी cell है? animal cell है तीसरी जो है यह देखिए तीसरी जो method है उसे हम लोग biolistic biolistic या इसी को हम लोग gene gun method कहते है biolistic या इसे हम लोग gene gun method कहते है यह देखिए biolistic या gene gun method कहते है इस method क्या होता है अगर आप देखिए तो suitable for plants यह रेखिए यह plant cell के लिए अच्छी है perfect है तो आप से पूछा जाता है suitable for plant cell यह पनी लिखने आपको clear रहे हैं कि की cell के लिए important है suitable for plants यह plant cell के लिए perfect होती है plant cell के लिए अगर perfect होती है इसमें होता क्या है अगर आप देखें इसमें अगर हम लोग देखें तो ये देखिए ये plant cell है उसे बना दीजे इसm Taraald ये निकोलियस है ये डियने अगारा है हम लोग क्या करते हैं टंगस्टन या गोल्ड की टंगस्टन ये गोल्ड की हम लोग bullets ले लेते हैं, गोलिया ले लेते हैं, मतलब गोलिया ले लेते हैं, ऐसे bullets ले लेते हैं, coated with DNA, उनके उपर हम लोग DNA की coating कर लेते हैं, Coated with reconstruction DNA? या DNA लिखा हुआ है हम क्या करते हैं? कट्टा लेते हैं कट्टा समझते होगे अपी-पी भी या कट्टा कहते हैं हम ऐसे गन ले लेते हैं ये देखिए ऐसे गन होती है इसे जीन गन कहा जाता है यहांपर देखिए टिगर होता है ऐसे लगा लेते हैं इस गन को यहां पर एक खास तरह की गोलियां है यह देखे धेड़ सारी गोलियां है यह गोलिया जो है टंगस्टन या जो है गोल्ड की होती है और इन गोलियों के उपर हमारा DNA कोटेड होता है इनके उपर DNA से coated होता है इनको हमें इस cell के उपर बार बार bombard करते हैं और एकात गोली जो है cell के अंदर चली जाती है चाहे आप यहाँ देख लें यह टंगस्टन की गोलियां है और इनके उपर जो है यह DNA से coated होता है DNA coated होता है इस तरह से plant cell में हम लोग लगातार इससे fire करते हैं इस gun को हम लोग gene gun कहते हैं क्योंकि इससे हम लोग fire करते हैं लगातार गोलियों को cell के उपर और एकास cell cell के अंदर चली जाती है एकात कोई गोली जो है cell के अंदर चली जाती है वो गोलिया जो होती है यह लास्ट टेक्निक है हम लोग क्या करते हैं तबाम पैथोजन है जिसे हमको diseases होती है हम उनके बेकार जीन को निकाल के बाहर कर देते हैं उनमें हम अपरा DNA फिर से जोड़ देते हैं और जो यह दो कि अधिक है और जोड़ने एक बार हम फिर से से उनके बार करना शुरू कर लेते हैं आपको मेन में ध्यान रखना है माइक्री इंजेक्शन में हम लोग इन्जेक्शन लगाते हैं से नुक्लियस में रिकांटर देने को टांसर करते हैं बालिस्टिक इन तेंगर में टं Unwanted genes are replaced by, unwanted genes are replaced by, unwanted genes are replaced by, कौन सा gene पीटा, replaced by, unwanted genes are replaced by, desired gene, हम इसमें desired gene को जोड़ देते हैं, और फिर इने जो है किसी के भी अंदर भेज सकते हैं, तो यह टेक्निक्स हैं जिनके दोरा recommend DNA गो हम सिल के अंदर transfer कर देते हैं, यह नागल सी प्रक्रिया है जिसमें सेल्वाल के अंदर जाता है, केलशीम आयन में, यह wheat shock method है, जिसमें परले जीरो फिर प्रैयालिस फिर जीरो पर एक एखरा है, तो प्लाजमीट सेथ देक्छा प्लाजमीट सिर्क अंदर चला जाता है, बायलिस्टिक जीन गर्मेट जिसमें धूलिया फायर की जाती है डिसार्ड पैथोजन जिसमें जो ख़दरना पैथोजन से HIV हो गिया कोई और भी पैथोजन है उसके जो खराब जीन से जैसे टी आई प्राव्यूट रहा टीमर इंडिस्टिक प्लाजमिट अग्रोबेक्टिरियम को तो हमने टीमर वाले जीन को निकालके अपना डिजार जीन लगा दिया और फिर इसको हमने सेल के अंदर फायर करना शुरू कर दिया सेल के अंदर जाएगा और हम जो चाहेंगे उस तरह के प्रोड़क्ट तयार करेगा